किसान भाइयों नमस्कार, राम राम। मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय और आप देख रहे हैं innovative farmers यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, अक्सर आप हमारे चैनल के ऊपर देखते आए हैं बागवानी के बारे में, जिसमें हम आपको डिफरेंट डिफरेंट वीडियो में बताते हैं कि किसान भाई किस तरीके से बागवानी करते हैं और इससे एक अच्छा मुनाफा लेते हैं। लेकिन आज का इस आज का जो वीडियो है वो काफ़ी थोड़ा अलग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिक्स फ्रूटिंग के बगीचे के बारे में। किस तरीके से किसान भाई अलग अलग जो वेराइटीज़ हैं उनके पौधे एक साथ लगाकर अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सर पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, और जो किसान भाई आपको देख रहे हैं थोड़ा आप उन्हें अपना और अपने फार्म का परिचय कराइए।
नमस्कार। नमस्कार, मैं डॉक्टर भरत नायक, नायक कृषि फार्म बड़वास बड़ी, तहसील कुशलगढ़, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान का मूल निवासी हूँ।
जी जी। तो सर जैसे कि आपने बताया कि आप पेशे से डॉक्टर हैं, तो फिर सर कैसे आपके दिमाग में आया कि अपना जो बगीचा है उसको डेवलप किया जाए, ये आपके मन में कैसे आया वो भी आप थोड़ा सा बताइए।
एक्चुअली ऐसा है, पैसे से डॉक्टर हूँ इसलिए मैं स्वास्थ्य के प्रति ज़्यादा सजग रहता हूँ, तो मुझे जो प्राकृतिक चीज़ों से ज़्यादा लगाव है इसलिए मैंने इसको चुना।
जी। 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 तो सर अभी आप हमें बताइए कि अभी आपके पास जो बगीचा लगा हुआ है उसमें कौन-कौन सी वैरायटी के पौधे हैं और कितने पौधे लगे हुए हैं उसके बारे में आप बताइए।
मूलतः इसके अंदर बालाजी नींबू है और इसके बाद में मौसम्बी के पौधे हैं और इसके बाद में एप्पल बेर है, ना, इसके बाद में जाम है लखनऊ एल फोर्टी नाइन के, और केसर मैंगो है, चीकू है और एप्पल बेर है, जिसके अंदर रेड एप्पल बेर भी है और एक थाई एप्पल बेर भी है।
जी। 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 तो सर जी।
इतनी सारी वैरायटियाँ लगी इसमें।
तो सर अभी आप एक चीज़ बताइए, आपने बताया कि पूरा मिक्स फ्रूटिंग में आपने काफ़ी सारे अलग अलग वैरायटीज़ लगाई है। अधिकतर हमने देखा कि जो भी फार्मर फार्मिंग करते हैं वो सिर्फ जैसे किसी ने जैसे बालाजी नींबू लगाया तो वो पूरे खेत में बालाजी नींबू लगाएगा, अगर उसने एप्पल बेर लगाया तो वो सिर्फ एप्पल बेर लगाता है।
जी।
लेकिन आपने मिक्स फ्रूटिंग को क्यों चुना उसके बारे में भी आप।
मिक्स फ्रूटिंग को इसलिए चुना कि अपने को अलग अलग सीज़न में अपने फल खाने को मिलते हैं और अच्छा अपने मौसम के अनुसार जो पौधे डेवलप होते रहते हैं, जिससे हरे भरे रहते हैं, तो अपने को अच्छा लगता है कि हाँ कि कभी ये पौधा लग गया, कभी उस पौधे में लग गए, किसी दूसरे पौधे में फ्रूटिंग मिल गई, तो उससे अपने को अच्छा आनंद मिलता है और अपने को भी लगता है कि अपन ने अपने पौधे से फल प्राप्त किए।
जी। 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 सर जैसे आपने आपने बताया कि अलग अलग मौसम में अलग अलग फल मिलता रहता है, सर एक पॉइंट ये भी हो सकता है कि जैसे किसान ने अलग अलग थोड़े थोड़े पौधे लगाए, कोई अलग चीज़ हुई, जैसे किसी बालाजी नींबू की रेट मिली या नहीं मिली तो अगली सीज़न में किसी दूसरे पौधे की हमें फ्रूटिंग की रेट मिल जाएगी, तो वो किसान भाई इस तरीके से भी अच्छा मैनेज कर सकते हैं। तो सर अभी आप हमें ये बताइए, अभी जो आपके पौधे लगाए हुए हैं ये पौधे कितनी कितनी दूरी पर लगभग लगे हुए वो भी आप।
कर सकते हैं सर। हम्म। ये मिनिमम अभी सात से आठ फीट की दूरी पे लगे हुए और यूँ चौड़ाई इसकी पंद्रह फीट है, है ना।
जी। जी।
लंबाई में अपने को आठ फीट ले रखा, चौड़ाई अपने पंद्रह फीट है और जिसमें बालाजी नींबू मूलतः नौ से दस फीट पे भी लगे हुए हैं और केसर मैंगो पंद्रह फीट पे लगे हैं और जो मौसम्बी और जो ये जाम है वो दस दस फीट पे लगे हुए हैं।
जी। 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 तो सर अब आप हमें ये बताइए, आपने जब अपने पौधे खेत में लगाए तो खेत की तैयारी किस तरीके से की और आपने पौधे कैसे लगाए और कौन से समय में पौधे लगाए वो भी आप।
हम्म।
वैसे मूलतः मैंने इसकी तैयारी गर्मी के अंदर मार्च अप्रैल में इनके गड्ढे बना दिए।
जी
गड्ढे बनाने के बाद में इनके अंदर कुछ गोबर की जो सूखे हुए कंडे हैं, नीम के पत्ते, सबको जला के अच्छे से तैयार कर लिया और गड्ढों को 15-20 दिन अच्छे गर्मी के अंदर छोड़ दिए।
जी जी जी
उसके बाद में इन गड्ढों के अंदर देसी खाद और जो दीमक नहीं लगे उसके लिए रिजेंट और फंगिसाइड के लिए फंगिसाइड एम फोर्टी फाइव मिला के इन गड्ढों को भर दिया वापस अंदर लकड़ी डाल के।
जी जी। जी।
और बाद में जैसे ही जून जुलाई के बाद में बरसात शुरू हुई, फिर बरसात में मैंने प्रत्येक पौधा लगा दिया।
तो सर अब आप हमें ये बताएं, आपने जो अपने पौधे लिए वो पौधे कहाँ से लिए, उसके बारे में भी आप थोड़ा सा बताइए।
ये पौधे मैंने श्रीनाथ नर्सरी सुनील जी विजय वर्गी के पास से लिए, गांधीनगर से।
जी। तो सर अब आप हमें ये बताएं, जब आपने उनसे पौधे लिए तो जैसे काफ़ी जगहों से ये होता है कि भाई हमने पौधे लिए, हमें पौधे मिल गए, क्वालिटी भी मिल गई, लेकिन कई बार किसानों को ऐसा होता है कि हमने जो पौधा लिया उसकी देख रेख कैसे करनी है, हमें उस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं होता है, तो क्या उनसे वो भी आपको मदद मिलती है या फिर?
मिलती है, मिलती है।
जी
वो हमें समय समय पे फ़ोन करते हैं, पूछते रहते हैं, उनके कोई एग्जीबिटर भी आते रहते हैं और हमें समय समय पे सब चीज़ें बताते रहते हैं।
जी जी
उनके माध्यम से कुछ अपने यूट्यूब के माध्यम से कुछ अपना नॉलेज है, सब मिला के अपना काम अच्छे से चलता रहता है।
जी। तो सर अभी आपके जो पौधे, अभी आपने जो बगीचा लगाया हुआ है, ये लगभग कितना पुराना हो चुका है?
ये भी तीन साल कंप्लीट हो गए, चौथा साल चलेगा इसको।
जी। तो सर जैसे अभी हम देख रहे हैं कि आपके काफ़ी पौधे ऐसे हैं जिनकी काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी हो रही है, और यहाँ आप जैसे बालाजी नींबू की देखें तो काफ़ी अच्छा फ्रूटिंग भी हमें यहाँ पर मिल रही है, प्रोडक्शन भी काफ़ी अच्छा है।
हम्म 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 हम्म।
तो सर आप हमें ये बताइए कि इसमें कौन कौन सी बीमारियाँ और कौन सी समस्या आपको देखने को मिली इस पूरे बगीचे में, वो आप हमें थोड़ा।
मूलतः मुझे इसमें सिट्रस कैंकर की समस्या से बहुत जूझना पड़ा।
जी
फिर मैंने इसको जितने भी सूख गई थी डालियाँ उनको कटिंग कर दिया।
जी
कटिंग करने के बाद में नीला थोथा आता है वो और फंगिसाइड एम फोर्टी फाइव मिला के इसके अंदर स्प्रे कर दिया।
जी
और कभी कभी इमामेक्टिन का भी स्प्रे किया जिससे अपने को इसके अंदर छोटे मोटे जीवाणु न पड़े।
जी
और ज़मीन के अंदर भी वो रिजेंट जो बायर का आता है वो दिया जिससे इसके अंदर अपने दीमक का प्रकोप न रहे।
जी। तो सर जैसे कि आपने सारी चीज़ें बताई, अब आप हमें ये चीज़ बताइए जैसे जब आपने जून जुलाई में इसके पौधे लगाए, उसके बाद साल भर आप इस बगीचे की देखरेख किस तरीके से करते हैं, इसमें कब पानी देते हैं, कब खाद वगैरह देते हैं और कब इसकी कटाई छटाई करते हैं, वो भी आप थोड़ा सा बताइए।
हाँ, मैं इसकी कटाई छटाई तो मैं मई जून में कर देता हूँ और पानी तो गर्मी के अंदर दो तीन दिन में देना ही पड़ता है और ऐसे सर्दी के दिनों में पाँच सात दिन में एक बार पानी देते हैं, है ना।
जी जी
और खाद का जो मैनेजमेंट है, जैसे जैसे पौधे की फ्रूटिंग अवस्था होती है तब अलग अपन खाद का स्प्रे करते हैं, है ना।
हाँ जी जी
कोई फंगिसाइड डालना है, है ना, इंसेक्टिसाइड डालना है या बोरोन डालना है, कैल्शियम डालना है, जैसे जैसे पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करता है,
जी। यानी कि पौधा किस एज में है और उसकी रिक्वायरमेंट कितनी है।
रिक्वायरमेंट के हिसाब से काम होता है।
जी। तो सर जैसे आपने बताया कि रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम देते हैं, तो फिर आपको कैसे पता चलता है कब आपको चीज़ ये पता चलती है कि इस पौधे की ये अवस्था है तो हमें ये खाद इस टाइम पे हमें देनी है, जैसे बोरोन की कब ज़रूरत पड़ी, कैल्शियम की पौधे को कब ज़रूरत पड़ी, ये आपको चीज़ें कैसे पता चलती
जब पौधा छोटा होता है उसके फल का आकार लेता है तब अपने को पता चला उसमें बोरोन और कैल्शियम देना पड़ता है, ठीक है।
है? जी। जी।
उसके अंदर कोई रोग लग रहा है, अपने को पता है कि कोई फल मक्खी का प्रकोप है, तो उसमें इमामेक्टिन या प्रोफेनोफॉस साइपरमेथ्रिन है, ये डाल के ना उसको फल मक्खी का प्रकोप को रोक देते हैं।
जी। जी। सर उसके बाद आप इसमें जैसे गोबर की खाद देते हैं तो वो कितने टाइम में देते हैं या फिर कितनी देते हैं उसके बारे में भी?
हम्म। गोबर की खाद हम प्रति पौधे में चार से पाँच किलो हम गर्मी के दिनों में गड्ढा करके साइडों में तीन तीन फीट का उसमें एक एरो के अंदर थोड़ा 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 इतना इतना दे देते हैं।
तो सर जैसे आपने सिंचाई के बारे में बताया आप लगभग गर्मियों में दो से तीन दिन में करते हैं, तो अभी आप सिंचाई किस तरीके से करते हैं, फ्लड इरिगेशन करते हैं या फिर ड्रिप लगाते हैं या फिर वो क्या सिस्टम उसके बारे में?
फ्लड इरिगेशन, पानी खेतों के अंदर खुला छोड़ देते हैं, पाइपों के माध्यम से पूरे खेतों में घूमता रहता है।
जी। तो सर अब उसके बाद आप हमें एक चीज़ और बताइए कि आपने काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर भी कर दी है, अब हम लास्ट में ये जानना चाहेंगे कि जैसे आपने ये बगीचा लगाया, इसमें आपको कौन सी सबसे मेन समस्या देखने को मिली कि वह इस चीज़ ने हमें सबसे ज़्यादा परेशान किया और किसानों को उस चीज़ के निपटने के लिए इन चीज़ों को सावधानियाँ रखनी होगी?
जी। नींबुओं के अंदर मेनली सिट्रस कैंकर का रोग लगा और उसको उसमें सूख गई थी डालियाँ, तो उनको कटिंग करके मैंने नीला थोथा और ये फंगीसाइड एम फोर्टी फाइव का और एक मल्टीविटामिन का जिसके अंदर वो आती है बायर की आती है पी आई की बायोविटा, उसका स्प्रे कर दिया जिससे सारे पौधे सही होने लग गए, ठीक है।
जी। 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 जी।
और आम के अंदर मुझे मोथा रोग देखने को मेनली मिला, तो मोथे रोग के लिए मैंने क्या किया कि उनको कटिंग कर दी, वहाँ से कटिंग करके ने एक गड्ढा बना के और उसको खेत से बाहर अपन ने दफना दिया, उसके अंदर डाल दिया उसके अंदर, जिससे वो उसका प्रकोप कम हो गया और हमको स्प्रे कर दिया हमने आ, नीम का और नीम तेल का, है ना, इसका स्प्रे मार दिया जिससे उसके जीवाणु वहाँ से मर गए और उसके अंदर वाइट लीला नीला थोथा और चूने को मिला के पोत दिया, जिससे अपने को उसका मैनेजमेंट अच्छे से मिला।
जी। तो सर जैसे आपने काफ़ी सारी चीज़ें आपने बता दी किस तरीके से आप इसकी फार्मिंग करते हैं, कैसे इसका मैनेजमेंट करते हैं, सर ये सारी चीज़ें तो हो गई। अब लास्ट में बात ये आती है किसान ने कोई भी खेती करता है तो वो फाइनेंशियल के लिए ही करता है कि भाई हमें अच्छा प्रॉफिट मिले, बगीचा कोई भी किसान लगाएगा तो प्रॉफिट के लिए लगाता है। तो जैसे अभी हम ये पौधा देखें कि आपने जैसे बालाजी नींबू का एक पौधा लगाया है, चार साल हो गए हैं, उसके बाद एक पौधे से आप लगभग कितनी अर्निंग कोई भी किसान लगाता है तो कितनी अर्निंग कर सकते हैं उसके बारे में भी आप थोड़ा।
ये बालाजी नींबू बारहमासी पौधा है, ये बारह मासी इसमें फल लगते रहते हैं, गर्मियों में भी फल आते हैं, सर, सर्दियों में भी आते हैं, अच्छे खासे फल लगते रहते हैं।
जी।
और मिनिमम एक पौधे में दो साल के बाद में इसमें 20 किलो फल निकला है, है ना।
जी।
और 20 रुपये किलो के हिसाब से भी अगर पौधा अपने गया है फल की मार्केटिंग रेट, तो भी अपने को 400 से 500 रुपये का एक पौधे से अपने को अर्निंग मिली है।
जी।
लेकिन मैंने वैसे मेनली बेचने के उद्देश्य से नहीं रखा, अपने घर खाने के उद्देश्य से भी रखा, तो इसलिए अपन क्या कम सेल आउट करते हैं, अपने घर के हिसाब से यूज़ करते हैं।
यानी कि अभी जो आपने बगीचा लगा रखा है वो सिर्फ फैमिली पर्पज़ के लिए।
फैमिली पर्पज़ के लिए।
जी। यानी जैसे अभी कोई चाहे कोई किसान की मैं इसी मॉडल को देखते हुए बड़े लेवल पे अगर कोई बगीचा लगाना चाहे कि मैं मिक्स फ्रूटिंग का बगीचा लगाना है लेकिन कमर्शियली लगाना है, तो उन्हें आप क्या सलाह देना चाहेंगे या फिर किसानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे उसके बारे में?
मैसेज तो भाई साहब यही देना चाहता हूँ कि मिक्स फ्रूटिंग का ही लगाना है, इसके अंदर बीच में अपने को क्रॉप भी मिल जाती है, जैसे मक्का है, हल्दी है, गिलकी है, हम्म, कुछ सब्जियाँ ले लेते हैं अपन, है ना, बहुत सारी चीज़ें अपने घर खाने के लिए बहुत सारी चीज़ें अपन इसके अंदर प्याज लगा देते हैं, लहसुन लगा देते हैं, तो बीच में क्रॉप मिल जाती है अपने को, जिससे अपने को दोनों काम हो जाता है, पेड़ पौधों का भी काम हो जाता है और अपने को दूसरी क्रॉप भी मिल जाती है।
जी। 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 जैसे अभी हम देख रहे हैं यहाँ मक्की लगी हुई है, उसके बाद यहाँ पालक लगी हुई है, उसके बाद यहाँ पे मेथी लगी हुई है, फिर उसके बाद धनिया लगा हुआ है, तो सारी चीज़ें फैमिली के लिए सारी चीज़ें हो गई, हल्दी लगी हुई है।
जी हाँ। बिल्कुल, हल्दी लगी साइड में।
तो इस तरीके से किसान मतलब कम ज़मीन में मिक्स फ्रूटिंग भी कर सकते हैं, उसके साथ में सब्जियाँ भी हम ले सकते हैं।
उग सकते हैं।
तो सर आपने काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हमारे किसान भाइयों के लिए और आपने जो टाइम दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू.
ओके।
तो किसान भाई आपने देखा कि किस तरीके से आप मिक्स फ्रूटिंग का जो बगीचा है उसको लगा सकते हैं, चाहे आप फैमिली पर्पज़ के लिए लगाएं या फिर आप कमर्शियल तौर के ऊपर लगाएं, आप एक अच्छा मुनाफा इससे ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही दूसरे किसान भाई तक इस वीडियो को शेयर जरूर करो। मिलूंगा इसी प्रकार की एक और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।